NAMASKAR DOSTO, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel a2z ePathshala पे। आपने मेरे साथ में पिछले लेक्चर में कारक पढ़ा था, जिसमें कारक में मैंने उसको आपको कर्ता और कर्म कारक पढ़ा दिया था। बाकी आप 8 कारक हिंदी में माने गए हैं, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध और अधिकरण और संबोधन। इनमें से हमें बाकी करण, संप्रदान, अपादान, संबंध और अधिकरण संबोधन को अभी पढ़ना बाकी है। तो ये सारे हम जो है आज पढ़ लेंगे। 6 कारक जो हैं अपने उसके भेद वो हम आज पढ़ लेंगे। इनको अच्छे से मैं एक एक नियम को लिख भी दिया है मैंने, जिसमें आपको कोई भी चीज़ों को डाउट ना रहे, उसके नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा, क्योंकि ये चीज़ें आपको जाए जो भी बुक खरीद के ले आइए आप लूसेंट और वो सब चीज़ें देखिएगा, उसमें आपको नहीं मिलेंगी ये इतने डिटेल में। तो एक बार अगर लिख लेंगे तो कभी भी कोई क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। मैं जो आपको कहता हूँ कि आपका 25 में से अगर कहीं पे पूरे में से पूरे नंबर लाने हैं तो आपको इसी तरीके से उस चीज़ को पढ़ना पड़ेगा कि कहीं पे भी कुछ भी घुमा के अगर पूछ लिया जाता है तो ज़रा सा भी अगर घुमाता है क्वेश्चन को तो वो आपका गलत ना हो, क्योंकि आपके पास पूरा ज्ञान होगा। अधूरा ज्ञान होगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर वहाँ पे आपकी गलतियाँ ज़रूर हो जाएंगी। तो इसलिए आपको इसी टाइप से ही पढ़ना पड़ेगा। हो सकता है कुछ लोगों के पास टाइम ना हो, तो आप इस तरह से पढ़ सकते हैं कि जब आपके पास एक्स्ट्रा टाइम हो, कभी इधर उधर टहल रहे हो या कुछ भी, तो उस टाइम पे इसको आप पढ़ लीजिए तो ही ज़्यादातर समझ में आ जाएगा आपको। लेकिन पढ़ ज़रूर लीजिएगा, फ़ायदा रहेगा इसका। आप, आप किसी भी बुक से पढ़िए, शॉर्टकट में पढ़ लीजिएगा, लेकिन अगर डिटेल में पढ़ना है तो मैं तो जैसे अपने तरीके से मैंने पढ़ा है जैसे उसी तरीके से ही आपको भी पढ़ाता हूँ कि जिसमें कोई भी चीज़ आपकी गलती ना हो और कहीं से भी आपका एक भी नंबर ना कटे। शुरुआत करते हैं हम आज करण कारक के बारे में जानते हैं। हमने आपको कारक के बारे में बताया था कि संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ में विशेषता क्रिया के साथ में ज्ञात होता है उसको क्या कहा जाता है, कारक कहते हैं। जो भी कोई सेंटेंस होता है वो हमारा निरर्थक रहेगा जब तक उसमें कारक ना लगे हों। जब कारक लग जाते हैं तभी वह हमारा संबंध सही सही बताने लगता है और हमारा वह सार्थक सेंटेंस बन जाता है। ठीक, तो उन्हीं की प्रयोग की वजह से ही हमारा ये बना। फिर अब आज हम जानेंगे कर्ता कारक पढ़ लिया था हमने, कर्म कारक भी पढ़ लिया था, अब करण कारक जानते हैं। करण कारक में क्या होता है, जिसकी सहायता से करण कारक जिसकी सहायता से कर्ता अपना कार्य पूर्ण करता है उसमें कहा क्या होगा, हमारा करण कारक होगा। जैसे देखिए, जिसकी सहायता से, इस चीज़ को याद रखिएगा, जिसकी सहायता से मतलब जिस साधन की सहायता से, ठीक, साधन की बात हो रहा है ये यहाँ पर, जिसकी सहायता का मतलब यहाँ पर है कि जिस साधन की सहायता से, जिसके द्वारा कर्ता अपना कार्य पूर्ण करेगा उसको जो है उस संज्ञा में वहाँ पर हमारा करण कारक होगा। जैसे कि एग्जाम्पल हम आपको बता देते हैं, एग्जाम्पल आप ले लीजिए, वह डंडे से, वह डंडे से कुत्ते को मारता है, कुत्ते को मारता है, है। अब इसमें देखिए क्या हो रहा है, इसमें वाक्य में कुत्ते को वह डंडे की सहायता से मार रहा है, या फिर डंडे ये साधन ही है जिसकी सहायता से मार रहा है, मतलब कि इसकी सहायता से मार रहा है, तो फिर ये हुआ क्या, तो इस जगह पर आपका होगा करण कारक होगा। इस तरह से आपको इस चीज़ को समझना है। इसकी विभक्ति क्या होती है, इसकी विभक्ति होती है आपकी से या फिर द्वारा। इसकी विभक्ति आपकी होगी से या फिर द्वारा। इसको याद रखिएगा, लिख लीजिएगा अपने पास में। अब इसके हम आपको कुछ नियम बता देते हैं, कितने जगहों पर किस किस टाइप से आपको ये चीज़ें मिलेंगी, से और द्वारा ये आपको कहाँ कहाँ पर मिलेगा। और भी इसकी विभक्ति है, इसको भी याद रखिएगा, कहीं कहीं पर आपको इस तरह से ये भी लिखा हुआ मिल जाएगा के जरिए। ये अभी हम आपको सारे नियम बताएंगे, उसमें ये बता भी देंगे कि के जरिए और के साथ। की सहायता से जब कोई कार्य किया जाता है तो जिसकी सहायता से कार्य किया जाएगा, जिसकी सहायता से, दो बार लिख गया, जिसकी सहायता से कार्य किया जाता है, है वहाँ पर क्या होगा, हमारा करण कारक होगा। जैसे देखिए एग्जाम्पल, जिस चीज़ की सहायता से, जैसे वह आँखों से देखता है, आँखों से देखता है। अब इसमें देखिए क्या हो रहा है, आँखों के द्वारा देखा जा रहा है, तो क्या होगा यहाँ पर, करण कारक होगा। नेत्रों की सहायता से, आंखों की सहायता से यहाँ देखा जा रहा है। अगर आँख, नेत्र आँख ना हो तो फिर हम नहीं देख सकते। तो फिर इसकी मतलब क्या है, इसकी सहायता से देखा जा रहा है, तो यहाँ पर क्या हो गया, हमारा करण कारक होगा। इस तरह से भी आपसे पूछा जाता है। ठीक, यहाँ देखिए से विभक्ति भी इस्तेमाल हो रही है। फिर आगे नंबर, नियम नंबर दो क्या कहता है, भाववाच्य तथा कर्मवाच्य। भाववाच्य तथा कर्मवाच्य जो कर्म करता होगा उसमें वहाँ पर भी आपकी करण कारक होगा, करण कारक होगा वहाँ पर भी। अब इसका एग्जाम्पल देखिए तो आपको ज़्यादा से अच्छे समझ में आए। कर्मवाच्य और भाववाच्य का मतलब समझ लीजिए, जो इंग्लिश मीडियम वाले होंगे, जो हमारा व्यक्ति की जिसमें प्रधानता होगी, जिसमें कर्म की प्रधानता होगी वो हमारे कर्मवाच्य हो गए, जिसमें भाव की प्रधानता होगी वो हमारे भाववाच्य हो गए। अब जैसे आपको एग्जाम्पल हम बता देते हैं, तो बालक बालक के द्वारा ग्रंथ पढ़ा गया, द्वारा ग्रंथ पढ़ा जाता है। ठीक, अब इसमें क्या है, इसमें ये कौन सा है, कर्मवाच्य हो गया। देखिए जहाँ पर द्वारा आता है, ठीक, तो इस तरह से के द्वारा आ गया इसमें पहले तो। अब इसमें क्या है, ग्रंथ की प्रधानता है, तो ये कर्मवाच्य हो गया। इस तरह के जो होंगे उसमें क्या होगा आपका, ये कर्म प्रधान है। अब इसमें क्या होगा आपका, करण कारक होगा, जिसमें आपसे पूछा जाएगा तो आप बता देंगे कि करण कारक है। ठीक, फिर उसके बाद राम के द्वारा जाया जाता है। देखिए यहाँ पर एक और एग्जाम्पल बताते हैं, राम के द्वारा जाया जाता है, यहाँ पर भी हो गया करण कारक आपका, जाया जाता है। ठीक, ये हो गया आपका करण कारक। इस तरह से जानिएगा, नियम नंबर दो हो गया। फिर नियम नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं। अब नियम नंबर तीन ये कहता है कि शरीर के जिस अंग में कोई विकार हो, ठीक, जिस अंग में कोई विकार हो या फिर जिस अंग के कारण शरीर में विकार या दोष उत्पन्न हो जाए, उस जगह पर आपका क्या होगा, करण कारक होगा। जब इस तरह का सेंटेंस आपके पास आता है, मान लीजिए एग्जाम्पल, वह आँख से काना है, आँख से काना है। अब देखिए इसमें क्या है, आँख की वजह से एक विकार उत्पन्न हो रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा आपका, से आ रही विभक्ति, यहाँ पर आपका हो गया करण कारक। फिर उसके बाद वह पैर से लंगड़ा है, मान लीजिए आपके पास एग्जाम्पल आ जाता है, वह पैर से लंगड़ा है, यहाँ पर भी आपका पैर की वजह से यहाँ पर विकार उत्पन्न हो रहा है इसके अंग की वजह से, तो क्या हो गया हमारा करण कारक हो गया। अब इन सब के क्वेश्चन आप करिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें जो है आपको मैं पुराने ईयर के क्वेश्चन पेपर करवाऊंगा, जो सब ये कारक के ऊपर ही होंगे, जो शुद्धि के वाले होंगे और भी जिसमें कारक करण पहचानना होगा, इस तरह के क्वेश्चन भी आपको मैं करवा दूंगा। तो वहाँ पर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा अच्छे से, इसकी प्रैक्टिस भी अच्छी हो जाएगी। नियम नंबर चार क्या कहता है, नियम नंबर चार कहता है जहाँ पर साथ का प्रयोग हो, जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, सीता राम के साथ कहाँ गई थी, वन गई थी, राम के साथ वन में गई। अब इस जगह क्या हो गया आपका, देखिए के साथ आ गया, जिस जगह इस तरह से के साथ आएगा वहाँ पर हमारा क्या होगा, करण कारक होगा। वह मेरे साथ आया, मेरे साथ यहाँ भी, भी हो गया, मेरे साथ आया, तो इस जगह पर भी आपका करण कारक हो गया। नियम नंबर पाँच देखते हैं, जिस लक्षण के कारण, इसीलिए हमने इसमें आपकी आपको अच्छे से लिख दिया। पिछले लेक्चर में हम बता रहे थे तो उसमें कुछ लोगों ने, एक दो लोगों ने मुझसे ये कहा कि सर उसको नियम पूरा ठीक से बता दीजिए लिख के, तो उसमें ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, तो इसलिए मैंने पूरा लिख दिया है, जिसमें आपको अगर नोट करना हो तो अच्छे से नोट कर सकें आप। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है अगला, जिस लक्षण के कारण कोई वस्तु या व्यक्ति की पहचान होती है उस जगह पर भी क्या होगा, वो जगह पर आपका करण कारक होगा। जैसे कि राम जटाओं से, जटाओं से तपस्वी लगते हैं, तपस्वी लगते हैं। अब देखिए यहाँ पर जटाओं की वजह से क्या हो रहा है, जटाओं की वजह से वो तपस्वी लग रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, इसकी वजह से क्या हो रही है, पहचान हो रही है किसी व्यक्ति की या वस्तु की, तो व्यक्ति है यहाँ पर, व्यक्ति की पहचान हो रही है जटाओं की वजह से, तो यहाँ पर क्या हो गया आपका करण कारक हो गया। डंडे से तपस्वी कह सकते हैं आप, डंडे से तपस्वी लगते हैं, जटाओं से जैसे लगेंगे वैसे डंडे से भी तपस्वी लग सकते हैं, ये भी एक एग्जाम्पल आपका हो जाएगा। ठीक, अब फिर देखेंगे अगले हमारा छठा इसमें क्या नियम कहता है। ये सब छोटे-छोटे नियम हैं, लेकिन इस तरह के अगर मान लीजिए आप खाली जो आपको बुक में लिखा मिलेगा वहाँ आपको खाली इतनी सी डिफिनीशन मिल जाएगी, जिस साधन से अथवा जिसके द्वारा कार्य किया जाता है, तो वो जो है हमारा वहाँ पर करण कारक होगा, सी से विभक्ति और द्वारा विभक्ति यूज़ हो जाती है। अब लेकिन यहाँ पर चीज़ें आपको एकदम एग्जैक्टली अच्छे से मैं एक एक चीज़ डिटेल में बता रहा हूँ कि यहाँ कहाँ से क्या होता है, तो उसको ज़्यादा आप कभी गलतियाँ आपसे नहीं होंगी। अब देखिए समय तथा दूरी सूचक शब्दों में भी क्या होगा, यहाँ पर भी आपका करण कारक होगा। जैसे कि देखिए क्या है, अब यहाँ पर देखेंगे आपको वो विभक्ति नहीं यूज़ हो रही है, लेकिन इस जगह पर भी आपका करण कारक हो गया। चलकर पाठ याद कर लिया, ठीक, कोस भर चलकर। अब यहाँ पे क्या हो गया, दूरी आ गई। अब यहाँ कोस भर चलकर पाठ याद कर लिया। अब ये, अब इस जगह पे तो आपकी वो दोनों विभक्ति नहीं आई, से और द्वारा, तब आप कैसे पहचानेंगे। अब इस जगह पे अगर आपको नियम पता होंगे तो आप डायरेक्ट बता देंगे यहाँ पर कौन सा कारक है। ठीक, तो इस तरह से आपको एकदम सही सही पता चल जाएगा कि यहाँ पर करण कारक है। फिर देखिए समय के लिए एक एग्जाम्पल बता देते हैं, बारह महीनों में व्याकरण पढ़ा, व्याकरण पढ़ा, एकदम ज्ञाता बन गए। ठीक, तो फिर ये बारह महीनों में व्याकरण पढ़ा, इसमें क्या हो गया आपका समय सूचक हो गया, इस जगह पे क्या हो गया आपका करण कारक इसमें भी हो जाएगा। फिर देखिए हेतु या कारणवाची शब्द अगर कहीं आ जाते हैं तब वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर भी आपका करण कारक होगा। जैसे क्या है देखिए, धन से आदर होता है। अब यहाँ पर क्या है, ये कारण बता रहा है, धन से आदर होता है, धन की वजह से आदर होता है, तो यहाँ पर कारण बताया इसने। तो इस तरह के सेंटेंस जब आएंगे उस जगह पर भी आपका क्या होगा, करण कारक हो जाएगा। फिर आगे देखते हैं अगला एग्जाम, अगला आपका नियम क्या कहता है। नियम कहता है जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाती है, तो इस तरह का सेंटेंस आ जाए, यह घड़ी तीन रुपये में खरीदी है, यह घड़ी तीन रुपए में खरीदा है, खरीदा है। ठीक, अब ये देखिए क्या हो गया, यहाँ पर वो मूल्य बता रहे हैं तो इस जगह पर भी आपका करण कारक हो गया। इस तरह से ये चीज़ आप पहचान लेंगे अच्छे से। फिर अगर वीडियो पसंद आ रही हो आपको तो इसको लाइक ज़रूर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह आपको एकदम इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमेशा मिलती रहेगी। मैं जो भी टॉपिक पढ़ाऊँगा उसको एकदम डीपली और एकदम अच्छे से पढ़ाऊँगा कि आपको कहीं और से कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। नियम नंबर नौ क्या कहता है? हाँ, हो सकता है आप लोगों को लगता हो कि अब एकदम एक महीना बचा है, दो महीना बचा है तो ये इतना डीपली पढ़ा रहे हैं। नहीं, वो आपकी बात ठीक है, लेकिन मैं जो टॉपिक जब भी पढ़ाऊँगा हमेशा आपको, आप भले ही मुझसे एक टॉपिक पढ़िए, दो टॉपिक पढ़िए, लेकिन वो चीज़ आपकी हमेशा के लिए याद हो जानी चाहिए, आपको हमेशा आनी चाहिए वो, फिर कभी आप भूले ना। इस तरह का मैं पढ़ाना चाहता हूँ। ठीक, अब देखिए क्या है, किसी स्थान तक जाने के लिए दिशा बताने वाले शब्द अगर आते हैं कहीं पर तो उस जगह पर भी आपको करण कारक होगा। जैसे क्या है, वह पश्चिम पश्चिम दिशा में विद्यालय गया। अब इस वाले चीज़ को याद रखिएगा, अभी आगे आपको एक बार फिर से यही दिशा की बात आएगी, उस जगह पे आपको दोनों में अंतर करना होगा। क्या कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है किसी स्थान तक जाने के लिए जब दिशा बताई जाएगी उस जगह पर क्या होगा, आपका करण कारक होगा। अब इस बात को याद रखिएगा, अभी आगे आपको जब और एक चीज़ बताएंगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ मैंने ये चीज़ दोनों में अंतर है। ठीक, क्या है, वह पश्चिम दिशा में विद्यालय गया, तो यहाँ पर हमारा क्या हो गया, करण कारक हो गया। इस तरह से फिर उसके बाद शपथ बोधक शब्द होते हैं, अगर जहाँ पर कसम खाई जा रही होगो तो वहाँ पर भी आपको क्या होगा, करण कारक होगा। मैं बालक की कसम खाता हूँ, कसम खाता हूँ, बहुत सारे लोग कसम खाते रहते हैं बात बात पे झूठ बोलने के बाद, है। तो फिर ऐसा जो है यहाँ पर क्या है, मैं बालक की कसम खाता हूँ, अगर इस तरह का सेंटेंस आता है तो फिर यहाँ पर क्या होगा, आपका करण कारक हो गया। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा नियम नंबर ग्यारह इसमें क्या कहता है, नियम नंबर ग्यारह कहता है जिस वस्तु, जिस पर कोई वस्तु ढोई जाती है, जिस चीज़ जिस पर कोई सामान ढोया जाएगा उस जगह पर आपका क्या होगा, करण कारक होगा। जैसे क्या है, वह कंधे पर रखकर बाहर ढोता है, रखकर भार ढोता है, अरे ढोता है। ठीक, ये हो गया। इसमें क्या है, कंधे पर रखकर बाहर ढो रहा है, तो जिस पर रखकर ढोया जाता है वहाँ पर क्या होता है, हमारा करण कारक होता है। अब फिर आगे बढ़ेंगे, आगे देखते हैं, आगे आता है हमारा संप्रदान कारक आ जाता है। संप्रदान कारक के बारे में अच्छे से पढ़ना है हमें। इसमें क्या कहता है संप्रदान कारक, वीडियो पसंद आ रही हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जिसमें हमें भी इससे खुशी मिलती है कि हम आपके लिए और अच्छे से अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आएँ, जिसमें आपका एग्ज़ाम जल्द से जल्द क्वालिफाई हो जाए और आप बढ़िया से जॉब जल्द से जल्द पा जाएँ।
जिसके लिए कोई क्रिया, हम एक एक नंबर के लिए आपकी मेहनत कर रहे हैं कि आपका जो भी है, जिसमें भी अगर एक सेंटेंस भी आता है तो उसमें एक नंबर भी आपका कहीं से भी कटे ना, इस तरह से पढ़ाना चाहिए। तो उस तरह से मैं कोशिश करता हूँ कि आपको जो चीज़ भी पढ़ाऊँ उसमें से आपका एक भी नंबर ना कटे। जिस अब देखेंगे संप्रदान कारक क्या है। संप्रदान क्या कारक कहता है जिसके लिए कोई क्रिया की जाती है या फिर जिसको कोई वस्तु दी जाती है, उस जगह हमारा क्या होगा, संप्रदान कारक होगा। जैसे कि जिसके लिए कोई क्रिया की जा रही है या फिर कोई वस्तु दी जा रही है। जैसे कि आपको एग्जाम्पल बताते हैं, वह भिखारी को भोजन देता है, वह भिखारी को भोजन देता है। अब इसमें क्या होगा इस जगह पर, और आपको इस जगह पर होगा आपका क्या, यहाँ पर हमारा संप्रदान कारक होगा। देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर, देखिए भोजन देना, जब किसी को कोई वस्तु दी जाती है या फिर कोई किसी के लिए कोई क्रिया की जाती है, उन जगह पर दोनों जगह पर आपका होगा क्या, संप्रदान कारक होगा। अब जैसे किसी के लिए कोई क्रिया करने के लिए भी एग्जाम्पल आपको हम बता देते हैं, मोहन के लिए फल लाओ, मोहन के लिए फल लाओ। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें भी आपका क्या हो रहा है, मोहन के लिए क्रिया की जा रही है, जबकि जिसके लिए कोई क्रिया की जाती है उस जगह पर आपका क्या होगा, संप्रदान कारक हो गया। ठीक, तो इसमें आपका क्या हो गया, इसमें आपका संप्रदान कारक हो जाएगा इस जगह पर। ठीक, अब एक चीज़ और ध्यान रखिएगा इसमें, इसमें जब कोई भी चीज़ दी जा रही है जैसे, तो उस जगह परमानेंट किसी को दे दी जा रही है तो उस जगह तो संप्रदान कारक होगा, लेकिन अगर थोड़ी देर के लिए दी जा रही है, है तो उसमें जो है संप्रदान कारक आपका ना हो करके फिर उस जगह पर आपका होता है अपादान कारक होता है। उसके बाद में फिर उस जगह पर आपको मिलेगा क्या, अपादान कारक होगा। ठीक, इस चीज़ को अभी आपको आगे समझाएंगे और अच्छे से समझा देंगे, बता देंगे। अब आगे देखते हैं हमारा इसका, इसके सारे नियम। इसमें पहला नियम क्या कहता है, जिसको कोई वस्तु दी जाती है, जैसे कि ये वाला एग्जाम्पल बताया उस तरह से हो गया इसमें, जिसके कौन सा होगा, जिसके लिए कोई वस्तु दी जाती है, इसमें एग्जाम्पल आपका हो गया जिसको कोई वस्तु दी जाती है, तो ये हमारा हो गया वह भिखारी को भोजन देता है, इस तरह से आपका ये हो जाएगा, इसमें आपका हो गया। फिर उसके बाद में देखते हैं अगला हमारा नियम क्या कहता है, जिसके लिए कोई कार्य किया जाता है उसमें भी आपका क्या होगा, उस बोधक शब्द में हमारा होगा क्या, ए, सम, ए, संप्रदान कारक। ठीक, अब इसका एग्जाम्पल बताते हैं, मैं पुत्र के लिए फल लाता हूँ, मैं पुत्र के लिए फल लाता हूँ।
ठीक, अब इस जगह पे क्या हो गया आपका, इस जगह पर आपका हो गया संप्रदान कारक। ठीक, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, पुत्र के लिए लाए जा रहे हैं फल, अतः क्या हो गया यहाँ पर संप्रदान कारक। फिर आगे बढ़ेंगे, आगे देखते हैं हम अगला इसका नियम क्या कहता है। अगला नियम अगले पेज पे, हाँ अगला नियम क्या कहता है, रुचि, रुचि अर्थ रखने वाले शब्द में भी आपका क्या होगा, उस जगह पर आपका होगा रुचि, मतलब कोई चीज़ जैसे हमें अच्छी लगती है खाने पीने में, कोई चीज़ प्रिय लगती है, तो फिर उस जगह पर हो गया आपका संप्रदान कारक। जैसे कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, बहुत आजकल गणेश उत्सव चल रहा है तो लड्डू की बात कर लिया जाए, बालक को लड्डू अच्छे लगते हैं, लगते हैं। अगला नियम क्या कहता है, अगला नियम कहता है जिस प्रायोजन के लिए कोई कार्य किया जाता है या कोई वस्तु के निर्माण के लिए कुछ किया जाता है कोई, तो उस जगह पर हमारा क्या होगा, संप्रदान कारक होगा। जैसे कि देखिए, भक्त मोक्ष के लिए भगवान का भजन करता है, क्या है देखिए, भक्त मोक्ष के लिए भगवान का भजन करता है, तो यहाँ पर क्या हो गया आपका प्रायोजन है। ठीक, तो इस जगह पर आपका क्या होगा, आपका इस जगह पर हो गया संप्रदान कारक। फिर दूसरा देखते हैं, हमने बताया आपको किसी वस्तु के निर्माण के लिए, तो घड़े के लिए मिट्टी है, घड़े के लिए मिट्टी है। ठीक, इस जगह पर भी आपका क्या हो रहा है, निर्माण हो रहा है। ठीक, तो इस जगह पर हो गया आपका क्या, संप्रदान कारक। फिर आगे बढ़ेंगे अभिवादन के लिए, अभिवादन जैसे श्री गणेश जी को नमस्कार, अपने पिताजी को नमस्कार, इस तरह से जो चीज़ें होती हैं उन जगहों पर भी आपका क्या होगा, संप्रदान कारक होगा। यहाँ पर क्यों इसको होता है, क्योंकि हम लोग एक तरह से उनको आदर देते हैं, तो उस जगह पर भी आपका क्या हो जाएगा, संप्रदान कारक हो जाएगा। फिर आगे हम बताते हैं अगला नियम। अगला नियम क्या कहता है, क्रोध, द्रोह, ये ईर्ष्या जिस जगह पर आए उस जगह पर भी आपका क्या होगा, संप्रदान कारक होगा। इनके एग्जाम्पल देख लेते हैं। वह बालक पर क्रोध करता है, वह बालक पर क्रोध करता है। ठीक, अब यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, इस जगह पर भी आपका संप्रदान कारक होगा। देखिए कुछ जगहों पर क्या आता है, को आ रहा आता है, कुछ जगहों पर के लिए भी आ जाता है, और कुछ जगहों पर के निमित्त भी आता है। ठीक, के निमित्त भी आता है, कुछ जगहों पर के वास्ते भी आपको मिल सकता है। ठीक, ये सारी विभक्तियाँ इसमें आपको मिलेंगी और बाकी ये सारे जो नियम आपको हमने बताए ये सब भी लग जाते हैं। इसके बाद में अगला हमारा क्या है, अगला आता है हमारा अपादान कारक। अपादान कारक में क्या होता है ये जानेंगे अब हम अच्छे से। अब अपादान कारक में होता क्या है कि जब कोई चीज़ किसी चीज़ से एकदम अलग होती है, कोई चीज़ किसी वस्तु से अलग होती है, जिस वस्तु या व्यक्ति से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कोई वस्तु पृथक होती है, मतलब अलग होती है, तो वहाँ पर क्या होगा, अपादान कारक होगा। उसमें विभक्ति क्या होगी, इसमें से लगेगी, विभक्ति से लगती है इसमें। फिर उसके बाद इसका नियम देखेंगे, इसका एग्जाम्पल भी आपको बता दें। वह पेड़ से पत्ते गिरते हैं, ये एकदम फेमस एग्जाम्पल है, जब भी कोई पढ़ाता है तो वो इसमें ये एग्जाम्पल ज़रूर बताता है। पेड़ से पत्ते पा है, ये पत्ते गिरते हैं। नियम एक क्या कहता है, नियम एक कहता है अलग होने के अर्थ में, जैसे ये बताया आपको हमने क्या है, पेड़ से पत्ता गिरते गिरते हैं, इसमें क्या हो रहा है, पेड़ से पेड़ पत्ते गिर रहे हैं, तो यहाँ से होगा, ठीक, पेड़ से पत्ते गिरते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, पेड़ से, यहाँ पर ये आपका हो गया अपादान कारक, ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा नियम एक का। फिर नियम दो क्या कहता है, नियम दो कहता है जिससे रक्षा की जाती है या भयभीत हुआ जाता है, डर और भय के संबंध में। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों के सामने अगर सांप आ जाएगा तो फिर हम लोग उससे डरते हैं ना, तो फिर बच्चा के सामने आ जाए, किसी के सामने आ जाए तो बच्चा सांप से डर गया, तो इस जगह पर भय की बात आ रही है, तो इस जगह पर हो गया आपका सांप से डर गया, तो फिर यहाँ पर हो गया आपका अपादान कारक। फिर उसके बाद में एक और एग्जाम्पल बता दें आप, रक्षा वाला, वह उसकी दुष्ट से रक्षा करता है, ठीक, ये आपका रक्षा वाला हो गया। इस तरह से होगा तो इस जगह पर भी आपका अपादान कारक हो जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं अगले नियम की ओर। हमारा नियम तीन क्या कहता है, नियम तीन कहता है जिससे कोई वस्तु दूर की जाती है, मतलब किसी चीज़ से दूर की जा रही होगी कोई वस्तु, तो उस जगह पर आपका क्या होगा, अपादान कारक। जैसे वह पुत्र को पाप से दूर करता है, पुत्र को पाप से दूर करता है, ठीक, इस जगह पे क्या हो रहा है, पाप से दूर कर रहा है, तो इस जगह पे आपका हो गया अपादान कारक। फिर अगला नियम क्या कहता है, सीखने के भाव में जहाँ पर आ जाए उस जगह पर क्या होगा आपका अपादान कारक। जैसे कि मैं अध्यापक से व्याकरण सीखता हूँ, अध्यापक से व्याकरण सीखता हूँ या पढ़ता हूँ, ठीक, पढ़ता हूँ, ये हो गया आपका। क्या आ रहा है यहाँ पर, अध्यापक से हमारा सीखने का भाव आ रहा है, तो फिर यहाँ पर क्या होगा, अपादान कारक आपका। फिर उसके बाद जिसमें कोई वस्तु उत्पन्न या कार्य प्रारंभ के भाव में, जैसे कोई वस्तु कोई चीज़ से उत्पन्न हो रही है उस जगह पे क्या होगा, जैसे कि लोभ से पाप उत्पन्न होता है, लोभ से पाप उत्पन्न होता है, उत्पन्न हो रहा है, फिर उसके बाद में कार्य प्रारंभ की कोई चीज़, तो उस जगह पर भी आपका क्या होगा, अपादान कारक हो जाएगा। फिर अगला नियम है हमारा, क्या कहता है, के अलावा, के बिना, दिशावाचक शब्द और कालवाचक। अब देखिए ये दिशावाचक शब्द वहाँ पे ये अभी आपको हमने इसमें पहले बताया था कि इसको ध्यान रखिएगा। दिशावाचक शब्द के बारे में क्या कहता है वो, दिशावाचक शब्द में उसने कहा था किसी स्थान पर जाने की जब बात होगी तो उस जगह पर हमारा क्या होगा, दिशावाचक किसी स्थान पर जाने की। अब यहाँ पर डायरेक्ट स्थान की बात नहीं होगी, यहाँ पर सीधे दिशा की बात होगी। जैसे गांव से, गांव से उत्तर दिशा में उद्यान है, उत्तर दिशा। अब यहाँ पर डायरेक्ट बता दिया, कहीं जाने की बात नहीं हो रही है यहाँ पर कि वह इस दिशा की ओर गया, उसका घर इस दिशा की ओर था तो उधर गया, उस टाइप की बात नहीं हो रही है। यहाँ पर क्या हो रहा है आपका, डायरेक्ट दिशा बताई जा रही है कि मेरा घर उसके घर के इस दिशा में पड़ता है, बस सीधी सी बात। फिर उसके बाद इसमें क्या होगा, कालवाचक हो गया। कालवाचक समय का बता दिया, महीने के बारे में बता दिया कि हाँ मेरा बर्थडे जो है वो जनवरी में पड़ता है, इस टाइप से बता दिया गया। फिर के अलावा का एक एग्जाम्पल हो जाए, ये के अलावा, के अतिरिक्त, इन सब तरह के शब्द इसमें आपको मिल सकते हैं। राम के अलावा कोई मेरा रक्षक नहीं है, मोहन के अतिरिक्त मेरा कोई मित्र नहीं है, ठीक, राम के अतिरिक्त यहाँ पर कौन रहता है, इस टाइप से आपको मिल जाएंगे। बिना के बिना वाला आपको एग्जाम्पल बता देते हैं, विवेक के बिना ज्ञान नहीं संभव है। फिर इस तरह से आपको के बिना वाला हो गया। और फिर जब दो शब्दों में तुलना की जाती है उस जगह पर भी आपका होगा क्या, अपादान कारक। दो जगह पर तुलना की जा रही होगी, जैसे कि दो लोगों के, कृष्ण गोपाल से सुंदर है, कृष्ण गोपाल से सुंदर है, इस जगह क्या हो रहा है, दो लोगों की तुलना हो रही है, तो इस जगह पर आपका होगा क्या, अपादान कारक हो गया। इस तरह से आप इसको पढ़ लेंगे। ये सारे नियम जो जो इम्पोर्टेंट थे वो सारी चीज़ें हमने आपको बता दी। फिर आता है अगला हमारा संबंध कारक। संबंध कारक में क्या होता है, जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों और वस्तुओं में संबंध दर्शाया जाता है तो उनके वाचक शब्दों में संबंध कारक होता है। या फिर इसकी दूसरी डेफिनेशन पढ़ते हैं, संज्ञा तथा सर्वनाम के जिस रूप से उसके दूसरे शब्दों के साथ संबंध प्रकट होता है उसे संबंध कारक कहते हैं। ठीक, अब इसमें क्या होगा संबंध कारक में, संबंध कारक में आपकी विभक्तियां कौन-कौन सी होती हैं, का, की, के, रा, री, रे, ना, नी, ने। ये सारी विभक्तियां जो हैं आपकी, ये सारी विभक्तियां आपकी संबंध कारक से संबंधित हैं। अब देखिए इसके एग्जाम्पल हम आपको बता दें, जहाँ पर ये देखिए इसमें क्या होता है संबंध कारक में, राम की पुस्तक है, यह राम की पुस्तक है, राम की पुस्तक है। तो इसमें क्या है, राम की पुस्तक, इसमें जो है पुस्तक का हम राम से संबंध बताया जा रहा है कि यहाँ पे ये राम की पुस्तक है। अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें क्रिया के साथ को जो है संबंध को इसमें नहीं बताता है, हमेशा इसमें संज्ञा और सर्वनाम से बताएगा। संज्ञा देखिए डेफिनेशन में भी बोला गया, संज्ञा अथवा सर्वनाम के, के जिस रूप के साथ में बताता है, प्रकट करता है संबंध, उस वो जगह पर आपका क्या होगा, हमारा संबंध कारक होगा, इसमें क्रिया के साथ में नहीं होगा। ठीक, इस बात को अलग से एकदम ध्यान रखिएगा, इसमें क्रिया के साथ को संबंध को नहीं बताएगा। यहाँ पर भी काके की ये संज्ञा और सर्वनाम के साथ में लग रहा होगा, उस जगह पर आपका संबंध कारक होगा। फिर उसके बाद एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि इसमें आपको वह उसका लड़का है। अब देखिए इसमें क्या है, काके की, ये वाला काके की से बना हुआ शब्द है ये उसका, ठीक, यह उसका लड़का है। इसी तरीके से आपको जैसे यहाँ पर ये बन गया, इसी तरीके से रा री रे से और ना नी ने से, ये सबसे कौन कौन से शब्द बनते हैं, इनसे जैसे बनता है रा री रे, री से देखिए कौन सा बन रहा है, रा री रे, इन तीनों से बनेगा आपका मेरा, मेरी और मेरे। अब इससे आप बना लीजिए, कोई भी सेंटेंस बना लीजिए, यह मेरा घर है, ठीक, यह मेरे पिताजी हैं, ये चीज़ें इस तरह से आपका हो जाएगा, ये हो गया, ठीक। फिर उसके बाद नानी ने का देख लेते हैं, नानी ने का है क्या, यहाँ पे ही लिख दे रहे हैं आपका ना नी ने से, ना नी ने से आपके कौन कौन से बन जाते हैं, अपना, अपनी और अपने, ठीक, ये आपके इससे बन जाएंगे। और काके की से आपको हमने बता दिया, उसका, उसकी, उसके जो हैं ये सब काके की से बन जाते हैं आपके, इस तरह से ये हो जाएंगे। फिर इसका आप एक एग्जाम्पल बता दें, मैंने अप, अपनी पुस्तक लिखी नानी ने वाली, ठीक, अपना घर दिखाओ, इस टाइप से आपके इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे जहाँ पर संबंध कारक हो गया। इसके बाद में आता है अधिकरण। अधिकरण भी जो है बहुत ज़्यादा इसमें नियम नहीं है और बहुत ज़्यादा नहीं है, कुछ तीन नियम है, इनसे ही आपको इसको समझ में आ जाएगा। क्या है, संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध होता है, मतलब जिस स्थान पर रखा होता है या जिस स्थान पर कोई क्रिया हो रही होती है, कार्य का संपादन हो रहा होता है, उस जगह पर क्या होता है, अधिकरण कारक होता है। अधिकरण का अर्थ क्या होता है, आधार होता है। अधिकरण का अर्थ होता है आधार, ठीक, बेस। तो अब इसमें क्या है, इसकी विभक्ति कौन कौन सी है, इसकी विभक्ति आएगी आपकी में, पै, पे या फिर पर, ये सब इसकी विभक्तियां हैं। जैसे कि एग्जाम्पल आपको बता देते हैं, क्या है, कलम कलम पुस्तक पर है, पुस्तक पर है, ये हो गया। फिर श्याम विद्यालय में पढ़ता है, में के लिए हो गया। श्याम, श्याम विद्या, ये देखिए ये आधार के ऊपर हो गया, इसके किसके ऊपर है, पुस्तक के ऊपर है, ये आधार वाला नियम हो गया। ठीक, फिर एक एग्जाम्पल आपका क्या हो गया, चिड़िया वृक्षों पर रहती हैं, पर वाला एग्जाम्पल हो गया। और फिर एक में वाला एग्जाम्पल, श्याम विद्यालय में पढ़ता है। इस तरह से इसमें जब होगा तो ये आधार के ऊपर होता है। फिर इसका नियम नंबर एक देखिए आधार वाला ये बता दिया। दूसरा क्या है, जब किसी समुदाय में किसी की विशेषता बताई जाती है, जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, गायों में श्यामा बहुत दूध देने वाली है, बहुत दूध देने वाली है, ठीक, ये हो गया। अब ये इसमें क्या होगा, ये विशेषता बताई जा रही है, तो फिर इस जगह पर आपका क्या हो गया, अधिकरण कारक हो गया। फिर उसके बाद एक है जिसके लिए सम्मान, आसक्ति या स्नेह प्रदर्शित होता है, उस जगह पर क्या होगा, आपका अधिकरण कारक हो जाएगा। अब देखिए इसमें एग्जाम्पल बता देते हैं, सम्मान अपने पिताजी के लिए कर लीजिएगा और भगवान के लिए होती है भक्ति, तो यहाँ पर भगवान में भक्ति करनी चाहिए, भगवान में भक्ति करनी चाहिए, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, करनी चाहिए। ठीक, ये चीज़ें हो गई। फिर उसके बाद अगला पढ़ते हैं, हमारा आता है संबोधन कारक। संबोधन में क्या है, ये बहुत ही आसान है, इसको भी तो पहचानना भी बहुत ही आसान है। इसमें आपको कौन-कौन से विभक्तियाँ मिलती हैं, इसमें आपको मिलेंगी विभक्तियाँ विस्मयादिबोधक चिन्ह आपको हमेशा इसमें मिलेगा। ठीक, अब विस्मयादिबोधक चिन्ह जो होता है, इसको संबोधन को एक तरह से क्या कहते हैं, पुकारना, पुकारना या फिर बुलाना। जैसे हम लोग किसी को भी बुलाते हैं, पुकारते हैं, तो उस जगह पर क्या होगा, इसमें आपको हमेशा संबोधन वाचक संबोधन वाचक चिन्ह विस्मयादिबोधक, इसमें आपको विस्मयादिबोधक चिन्ह आपको मिलेगा। ठीक, अब इसमें एक एग्जाम्पल बता देते हैं आपको, जैसे अरे श्याम, श्याम कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो। ठीक, इसके बाद में किसी को आप बुलाते हैं और इधर आओ, इधर आओ, तो उस जगह पर भी यहाँ पे कोई भी नाम लिख लीजिएगा। ठीक, लेकिन अगर मान लीजिए कहीं पर हर्ष, शोक, दुख और कामना आदि प्रकट हो रहे हों, ठीक, तो उस जगह पर आपका विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा हो, तो वह जो होगा विस्मयादिबोधक सेंटेंस होगा, उस जगह पर आपका संबोधन कारक नहीं होगा। ठीक, इस तरह से आपके कारक पूरे कंप्लीट हो जाते हैं। अब आगे हम दूसरी चीज़ें पढ़ेंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो या कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मैसेज ज़रूर करिएगा। मिलेंगे अगले लेक्चर में, जब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।